Hello student, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं डिप्नोई फिश के बारे में, जिसे lung fish के नाम से भी जाना जाता है, जो कि NEET, AIIMS and other exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। और इससे related medical में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी डिस्कशन करेंगे, और डिप्नोई फिश को याद कैसे करेंगे उसका ट्रिक भी बताने वाला हूँ। तो फिर चलिए टाइम न वेस्ट करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप ये जान लीजिए, डिप्नोई फिश को lung fish भी कहा जाता है। और डिप्नोई जैसा कि नाम से ही लग रहा है, डाई मतलब दो और नोई मतलब ब्रीथ, ये दो तरीके से ब्रीथ करता है। पहला पॉइंट देखिए, the name Dipnoi name means double breather because in addition to gills they all have one या two functional lungs allowing them to breathe air. Means ये दो तरीके से जो ब्रीथ करता है, इसमें पहला जो होता है गिल्स होता है और सेकेंड जो होता है लंग्स होता है। और डिप्नोई फिश को एम्फीबियंस और फिशेस के बीच का कनेक्टिव लिंक माना जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि नॉर्मल फिशेस जो होती हैं उनके हार्ट में दो चैम्बर पाया जाता है, लेकिन डिप्नोई फिश के हार्ट में तीन चैम्बर पाया जाता है। अब सेकेंड पॉइंट देखिए, the which are consider as connective link between fishes and amphibians. And third point देखिए, हार्ट इज थ्री चैम्बर्ड। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखिए, डिप्नोई फिश के थ्री जीनस होते हैं, या यूँ कहें तो थ्री टाइप्स के होते हैं, NEOCERATODUS, PROTOPTERUS, LEPIDOSIREN. NEOCERATODUS जो होता है ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, PROTOPTERUS जो होता है अफ्रीका में पाया जाता है, और LEPIDOSIREN जो होता है ये लैटिन अमेरिका में पाया जाता है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो होता है ये तीनों आपको याद करना होगा। इसको आपको याद कैसे करना होगा, इसको आप कम से कम तीन चार बार आप रिवीजन कर लेंगे तो एक माइंड में आपके आ जाएगा, NEOCERATODUS, PROTOPTERUS और LEPIDOSIREN. और इसको याद करने का जो ट्रिक है एनपीएल के नाम से याद करेंगे। जैसे आपने आईपीएल सुना होगा तो आप आई हटा के एन लिख देंगे, एनपीएल, NEOCERATODUS, PROTOPTERUS और LEPIDOSIREN. और इससे related एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं वो देखिए। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन जो है बोला है member of Dipnoi are native of. First option दिया है India, second Africa and Australia, New Zealand and none of the above. तो अभी आपने देखा पिछले बार में कि ये ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है या अफ्रीका पाया जाता है या लैटिन अमेरिका में पाया जाता है, इसलिए इसके हिसाब से ये देखिए ऑप्शन बी करेक्ट होगा, अफ्रीका या ऑस्ट्रेलिया का नेटिव होता है डिप्नोई फिश। उसके बाद सेकेंड क्वेश्चन देखिए, belong to class Dipnoi. Option देखिए lung fish, electric ray fish, dog fish and organ fish. तो इसका ऑप्शन जो होता है ए करेक्ट होगा, ये lung fish के क्लास से बिलोंग करता है। तो स्टूडेंट इस वीडियो में डिप्नोई फिश से related मैं सिर्फ दो क्वेश्चन करा रहा हूँ। यदि आपको और भी क्वेश्चन चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही tricks की टॉपिक लाता रहता हूँ। Thank you and thanks for watching.